वेल हेलो गाइज, I am Akhilesh and you are watching Facts For You तो जैसा कि आप सब जानते हैं, रिसेंटली 24 जुलाई को लेट सुषान सिंग राजपूर की मूवी दिल बेचारा रिलीज हुई जिसे काफी लोगों ने पसंद भी किया और इस मूवी का ओडियंस पर कितना इंपक्त पड़ा, वो आपको हिसबास से ही पता चल जाएगा कि इट क्रॉस इस 95 मिलियन प्लस व्यूज इन जस 24 आर्स जिसकी वज़े से इस मूवी ने वर्ड रिकॉर्ड तक बना दिया अगर कोई मूवी इतनी फेमस हो जाए तो हमें उससे रिलेटेड काफी सारे फैक्स देखने को मिलते हैं और इस मूवी से रिलेटेड एक फैक्त ये भी है कि दिल बेचारा मूवी की स्टोरी एक्च्वल में हॉलिवूड की दो मूवी देखने काफी सिमिलर है लेकिन इस सीज का उतना इंपक्त ने पड़ता क्योंकि एक इंडिस्ट्री का दूसरी इंडिस्ट्री से इंस्पायर होना इस नौट बैड तिंग अट अल उसमें से टॉक्सिसिटी ना फैले And then I watch this movie which is actually good. And isi wajay se I thought lets check it out how much did this movie earn just for curiosity. But I am totally shocked, because google say it is ki Dil Bechaara Movie ने 2000 Kroor का Box Office collection कर लिया in just 24 hours. Is that possible in real? And the answer is no, it's absolutely impossible And not only for Bollywood, अगर हम Hollywood से भी compare करें तो 2000 करोड का record सिफ कुछ movies ही cross कर पाई है जैसे कि Avenger Endgame, Star Wars और Avatar जैसी movie जो कि worldwide super duper hit रहे चुकी है और ये box office collection इन movies की lifetime का collection है ना कि just in a single day और उपर से दिल बेचारा movie किसी theater में भी launch नहीं हुई है And in fact, सिफ Hotstar पे release हुई है और उसमें भी लेट सुषान सिंग राजपूत की याद में इस movie को non-premium members के लिए भी free में available किया गया है Then how it will be possible कि कोई movie सिर्फ एक digital platform पे launch हो And it will earn 2000 करोड in a single day वैसे मैं इस movie को खुद personally suggest करूँगा But यार इस type की hype is just a bullshit और इस बात पे और दादा हसी तब आती है when people start believing की हाँ गूगल is always right Toh उन लोगों को मैं कहना चाहूँगा की भाई और उनकी पहनो Google पे सब कुछ करेक्ट नहीं होता यार बलकि किसी भी platform पर not everything is correct You just have to put some common sense also on that So that's all for today I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी Till then good bye see you in the next one Thank you for watching and have a nice day